तो हेलो गाइज, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि दोस्तों अगर आप अपने email id को पता करना चाहते हो कि आपके email id को किस किस मोबाइल में login किया गया है या फिर आपकी आईडी किस किस मोबाइल में login है, उसको आप कैसे पता कर पाओगे, पूरी जानकारी आज की इस video में हम देने वाले हैं। उससे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, एक छोटा सा काम, video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, साथ में दोस्तों बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना है ताकि आपको इसी तरीके का लेटेस्ट अपडेट video मिलती रहे। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपने video को। सबसे पहले दोस्तों अगर आपने यहाँ पे अपने कोई भी मान लीजिए Gmail id है या फिर कुछ भी है, अगर आपने यहाँ पे हाइड करके रखा होगा तो आपको यहाँ पे मिलेगा नहीं, जैसे कि देख सकते हो। अब यहाँ पे हमने अनहाइड कर दिया है, तो अब हमारे Gmail ID को अगर यहाँ पे आने में लेट भी होगा तो भी हम दोस्तों प्ले स्टोर से जाएंगे और दोस्तों यहाँ से भी हम अपना पूरा प्रोसेस कर सकते हैं। ठीक है, तो हम दोस्तों यहाँ पे अपने gmail को, ठीक है, gmail को यहाँ पे हम शो करके यहाँ पे अपडेट कर लेंगे, या फिर दोस्तों जैसे ही हम अपने प्ले स्टोर में ओपन करेंगे तो इस तरीके से हमारा ऑप्शन ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, अपने Gmail ID को पहले हटा देते हैं। ठीक है, यहाँ पे हम अपडेट होने देते हैं। अपडेट होने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ से ओपन करना है। सबसे पहले अगर आप अपने email id को पता करना चाहते हो कि किस किस मोबाइल में login है तो आसान तरीके से करोगे। सबसे पहले आप अपने gmail को जो मैं बताऊँ उसको अगर हाइड होगा या फिर लॉक लगा उसको हटा लीजिएगा और प्ले स्टोर में आ जाइएगा। ठीक है, जब प्ले स्टोर में आ जाओगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको सारे एप्लीकेशन शो हो जाएंगे। अब किसी भी एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड नहीं करना है, बट दोस्तों आपको उसके जो है किसी भी एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है या फिर अपडेट करने के लिए या फिर कुछ भी। जैसे कि मान लीजिए हम इंस्टाग्राम लिखते हैं, ठीक है, यहाँ पे इंस्टाग्राम लिखते हैं, जैसे इंस्टाग्राम आ जाएगा तो दोस्तों यहाँ पे नीचे आपको इस तरीके से अपडेट भी होगा करना होगा तो कर लीजिएगा। अब दोस्तों नीचे देखो अवेलेबल ऑन मोर device, यानी कि दोस्तों हमारा जो email id है ये इन्फिनिक्स यक्स सिक्स एट एट बी में जो है ऑलरेडी मौजूद है। और दोस्तों ये और एक और फ़ोन में है वीवो वी टू और जीरो थ्री सेवन में अवेलेबल है ये हमारा gmail, यानी कि दो मोबाइल में हमारा यहाँ से जो है अवेलेबल है। अगर दोस्तों हम इस पर क्लिक करते हैं, ठीक है, इंस्टॉल करते हैं तो इंस्टॉल पेंडिंग में बताएगा। यहाँ पे देख सकते हो this app will be install on your phone soon. जैसे कि दोस्तों अगर आप इसको इंस्टॉल कर लेते हो तो आगे का प्रोसेस आपको सामने मिल जाएगा। बट दोस्तों अगर आप यहाँ पे पता करना चाहते हो तो हमारे बताए गए स्टेप को हमारे बताए गए स्टेप को फॉलो करके आप यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, तो हम क्या करते हैं यहाँ पे इसको डायरेक्ट आपको यहाँ पे शो करेगा। जितने भी मोबाइल आपके आपके पास होंगे या फिर किसी पर्सन ने, आपके फ्रेंड ने या फिर कोई भी बाई चांस से आपका email id मिल गया और उसने आपका जो है email id mobile में कनेक्ट कर लिया या फिर login कर लिया, तो यहाँ पे इस तरीके से शो होगा। जैसे कि दोस्तों देख सकते हो दोनों मोबाइल का नेम यहाँ पे शो होगा और मॉडल कौन सा है वो भी शो होगा। इसके ज़रिए से आप पता कर पाओगे कि आपके email id किस किस मोबाइल में login है। ठीक है, तो दोस्तों इस तरीके से हमारे बताए गए स्टेप को फॉलो करके आसानी से आप अपने email id को पता कर पाओगे किस किस मोबाइल में login है। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में दोस्तों बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको इसी तरीके का लेटेस्ट अपडेट वीडियो मिलती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नए टेक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।